नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपकी अपनी चैनल Pinki's Kitchen में। तो आज हम लेकर आए हैं बहुत ही चटपटा और क्रिस्पी सा नाश्ता, जिसे हम बनाएंगे उबले हुए आलू और मटर से। और ये नाश्ता आप लोगों को बहुत ही पसंद आने वाला है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पर हम एक मिक्सर जार लिए हैं और इसमें हम ऐड करेंगे पोहा। तो यहाँ पर हम एक चौथाई कप पोहा को अच्छे से धुल लिए हैं और इसका पानी निकाल कर दो मिनट के लिए छोड़ दिए थे। अच्छे से फूल गया था तो इसे हम जार में ऐड कर देंगे। और साथ में ही हम यहाँ पर ले लिए हैं तीन ब्रेड के स्लाइसेस। ये वाइट वाली ब्रेड है, आप वाइट के जगह पर ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं, यानी कि कोई सा भी ब्रेड आप ले सकते हैं। ब्रेड के छोटे-छोटे टुकड़े करके हम मिक्सर जार में डाल दिए हैं। और यहाँ पर ले लिए हैं एक इंच अदरक, इसको भी हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिए थे। और साथ में ही हम ले लिए हैं तीन हरी मिर्च, इसको हम दो टुकड़े में कर लिए थे। आप हरी मिर्च अपने तीखा के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे सात से आठ लहसुन की कली। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसको आप स्किप कर सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच साबुत जीरा। जीरा के बहुत ही अच्छा इसमें फ्लेवर आता है। और इसमें हम ऐड कर देंगे दो चम्मच पानी। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, बस दो चम्मच ही डालेंगे। अगर कम लगेगा तो हम बाद में डाल लेंगे। जार के ढक्कन बंद करके इसको हम पीस लेंगे। तो ये देखिए, इसे हम बहुत ही अच्छे से पीस लिए हैं, बहुत ही अच्छा इसका पेस्ट बनकर तैयार है। आपको मैं पास से दिखाती हुई देखिए। तो अब हम इस पेस्ट को एक बड़े से बाउल में निकाल लेंगे इस तरह से। तो इसी तरह से सारे पेस्ट को हम इस बाउल में निकाल लिए हैं। और अब हम यहाँ पर ले लिए हैं एक उबले हुए आलू। ये बड़े साइज़ के आलू है, इसका हम छिलका निकाल लिए हैं। और अब हम आलू को ग्रेटर के मदद से ग्रेट कर लेंगे। आप इसे हाथों से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन आलू के बड़ा टुकड़ा नहीं होना चाहिए। इसी तरह से आलू को हम ग्रेट कर लिए हैं। और यहाँ पर ले लिए हैं आधा कप उबला हुआ मटर। तो ये देखिए, अच्छे से मटर उबला हुआ है। और इसी तरह से आप उबला हुआ मटर ही लीजिएगा और इसे हम इसमें ऐड कर देंगे। और यहाँ पर ले लिए हैं बारीक कटा हुआ फ्रेश धनिया पत्ता। तो धनिया पत्ता बहुत सारा डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और देखने में भी अच्छा लगता है। और साथ में ही इसमें हम ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच गरम मसाला और आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स के जगह पर आप लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। एक चौथाई छोटा चम्मच ब्लैक पेपर और स्वाद के अकॉर्डिंग इसमें हम नमक डाल देंगे। तो नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार ही डालिएगा।
और अब हम यहाँ पर आधा नींबू ले लिए हैं, इसका जूस हम निचोड़ के इसमें डाल देंगे। आप नींबू के जगह पर आमचूर्ण पाउडर या चाट मसाला भी इसमें डाल सकते हैं। और अब हम इसे अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे। इसे इतने अच्छे से मिक्स करना है कि मसाला और नमक का जो फ्लेवर है इस मिक्सर के अंदर तक चला जाए। और इसमें हम ज़्यादा मसाला नहीं डाले हैं, बहुत कम मसाला ही यूज़ किए हैं, लेकिन ये जो नाश्ता है बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो इस तरह से इसे हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं और अब हम हाथों को अच्छे से धुल कर हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लिए हैं ताकि मिक्सर हाथों में चिपकेगा नहीं। और अब हम इसमें से थोड़ा सा मिक्सर लेंगे और इसे हथेली पर रखकर इस तरह से घुमाते हुए इसका हम एक कटलेट बना लेंगे। तो यहाँ पर इसे हम एक रोल के शेप दिए हैं, आप अपने पसंद के कोई सा भी शेप दे सकते हैं। तो ये कटलेट तैयार हो गया है और यहाँ पर दो चम्मच हम मैदा लिए हैं और मैदा में इस रोल को अच्छे से कोट कर लेंगे। और अब इसे हम हथेली पर रखकर इसमें जो एक्स्ट्रा मैदा है उसको हम निकाल लेंगे। और इसी तरह से एक कटलेट बनकर तैयार हो गया है। तो इसे हम एक प्लेट में रख लेंगे और इसी तरह से हम बाकी सारे रोल को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको मैं याद दिला देती हूँ, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि मुझे पता चल जाएगा कि आप मेरे वीडियो को कितना पसंद करते हैं। तो इसी तरह से बाकी सारे कटलेट को हम बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो अब हम चलते हैं गैस के तरफ। तो यहाँ गैस पे एक कढ़ाई में हम तेल गरम होने के लिए पहले से रख दिए थे। तेल अच्छे से गरम हो गया है तो गैस के फ्लेम हम मीडियम कर दिए हैं। और अभी हम जो कटलेट बनाए थे उसे हम एक एक करके सावधानी से इस तेल में डाल देंगे। जितना एक बार में इस तेल में आ सकता है उतना डाल लेना है और डालते ही इसे नहीं पलटेंगे। डालने की थोड़ी देर बाद यानी कि एक मिनट के बाद इसे हम एक एक करके पलट लेंगे और पलट कर इसे हम दूसरे साइड भी पकने देंगे। तो अभी तक हम गैस के फ्लेम मीडियम रखे थे, लेकिन पलटने के बाद गैस के फ्लेम हम हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसे हम अलटते पलटते हुए सभी साइड गोल्डन कलर होने तक पका लेंगे। तो ये देखिए, इसमें बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है और एक क्रिस्पी हो गया है। तो इसे हम निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी सारे बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए, गर्मा गर्म चटपटा और क्रिस्पी सा नाश्ता बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।